mere pyare dosto, mere pyare साथियों, आज के इस class में आप लोगों का समाकलन का टोटल कंप्लीट बेसिक class होने वाला है। इन टोटल आप लोगों को समाकलन के बारे में आप लोगों को कुछ जानकारी नहीं है ना, तो आज यहाँ से इस वीडियो में समाकलन के बारे में टोटल इन्फॉर्मेशन हम यहाँ से आप लोगों को देंगे कि समाकलन क्या होता है। इसके क्वेश्चन जब आप लोग सॉल्व करेंगे तो ये गलती आप लोग नहीं करना है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे तो ये होते हैं ना कि समाकलन तो पढ़ते हैं, लेकिन पढ़ने के दौरान उनको यही नहीं पता चलता है ना कि समाकलन में हमको क्या गलती करना है, क्या गलती नहीं करना है, समझ गए ना, कौन सी चीज़ों को हम लोग को सुधारना है, जो बहुत सारे स्टूडेंट हम लोग को बार बार क्या करते हैं, गलती करते हैं। तो किस चीज़ को सही तरीका से लिखना है, किसको हम लोग को गलती नहीं करना है, सारी चीज़ों को हम लोग बारीकी से समझेंगे। तो आज का आप लोग का समाकलन का Integration का आप लोग का पार्ट वन है। यहाँ से आप लोग को सब कुछ जानकारी मिलेगा, समझ गए ना। आप लोग समाकलन का नाम पहला बार सुन रहे हैं, पहला बार देख रहे हैं, तो आप ही लोग का जरूरत है, समझ गए ना, कि जो समाकलन के बारे में अभी तो कुछ नहीं पढ़े हैं, कुछ नहीं जानते हैं कि क्या होता है, इसके क्वेश्चन आएंगे तो कैसे डील करेंगे, कैसे बनाएंगे, ये सारी चीज़ें आप लोगों को यहाँ से आज बताने वाले हैं, समझ गए ना। तो आप लोगों को बस सही जगह आ गए हैं, बस यहाँ से वीडियो को एक बार like करिएगा और नए होंगे तो subscribe करिएगा, और आप लोग जल्दी से अपना कॉपी कलम और नोट्स निकाल के जो भी चीज़ यहाँ से बताएंगे आप लोगों को यहाँ से अच्छे से समझना है। देखिए mere pyare साथियों, अब आते हैं मुद्दा पर, अब आते हैं topic पर कि समाकलन हम लोगों का क्या होता है। जैसे mere pyare साथियों, आप लोगों को अवकलन पूरा तरीका से हम पढ़ा चुके हैं, समझ गए ना। mere pyare साथियों, आप लोगों को पूरा तरीका से हम आप लोगों को अवकलन पढ़ा चुके हैं, समझ गए ना। तो देखिएगा अवकलन क्या करता है, अवकलन का मतलब होता है किसी चीज को ब्रेक करना, किसी चीज को तोड़ना, समझ गए ना। और समाकलन का मतलब होता है उसको जोड़ना, मतलब कड़ी से कड़ी मिला के जोड़ना, ये समाकलन का अर्थ होता है। और अवकलन का, अवकलन का मतलब होता है ब्रेक करना, याद रखिएगा। अवकलन का मतलब जब आप लोग को पढ़ाए थे तो अवकलन का मतलब आप लोग को पढ़ाए थे ब्रेक करना। ब्रेक मतलब जैसे कोई घर है, ठीक है ना, तो घर मान लीजिए कि चार ताला बना हुआ है, तो ओकरा के हम लोग तोड़ेंगे, क्या करेंगे, तोड़ेंगे। तो तोड़ने की क्रिया, ठीक है ना, तोड़ने की क्रिया क्या कहलाती है, अवकलन। और मान लीजिए घर टूट गया है, चाहे घर है ही नहीं है, तो ओकरा से घर बनाने की, ठीक है ना, मान लीजिए घर नहीं है तो घर से एक ताला बना, फिर दो ताला, फिर तीन ताला और चार ताला ऐसे बनेगा। तो जोड़ने की प्रक्रिया कड़ी से कड़ी मिल के जब जुड़ता है तो वह वह विधि क्या कहलाता है, वह विधि कहलाता है mere pyare साथियों समाकलन। तो आप लोग यहाँ से समझ गए होंगे कि अवकलन क्या होता है, समाकलन। समाकलन का मतलब होता है कि हम लोग का मतलब मिला के रखना, जोड़ना, समझ गए ना। समाकलन का मतलब क्या होता है कि हम लोग का जोड़ना, मतलब ऐड करना, ये होता है। अवकलन का मतलब ब्रेक करना होता है, समाकलन का मतलब होता है जोड़ना। ये तो हम लोग का हो गया रियल लाइफ में, समझ गए ना। लेकिन अब मैथमेटिकल भाषा में हम लोग कैसे समझेंगे इसको समझना है।
देखिएगा, आप लोगों को अवकलन पढ़ा दिए हैं, अवकलन में कोई दिक्कत नहीं है। तो देखिएगा, अवकलन के व्युत्क्रम को ही समाकलन कहते हैं। याद रखिए, समाकलन कुछ नहीं होता है, जो आप लोग अवकलन किए हैं ना उसका व्युत्क्रम, उसका उल्टा ही क्या कहलाता है, समाकलन समाकलन कहलाता है। जैसे mere pyare साथियों देखिएगा कि आप लोगों को हम पढ़ाए हैं कि d अपॉन का dx पढ़ाए हैं ना, और यहाँ पर x स्क्वायर पढ़ाए हैं, तो x स्क्वायर का डिफरेंशिएशन क्या होता है mere pyare साथियों, टू एक्स होता है ना। X स्क्वायर का डिफरेंशिएशन क्या होता है, टू एक्स। तो देखिएगा x स्क्वायर से, ठीक है ना, x स्क्वायर से क्या आ गया, टू एक्स आ गया ना। X स्क्वायर का डिफरेंशिएशन किए तो आ गया टू एक्स, तो एक्स स्क्वायर से टू एक्स आ गया। तो इस विधि को, ठीक है ना, इस विधि को हम लोग कहते हैं अवकलन, समझ गए ना, इस विधि को क्या कहते हैं, अवकलन। और टू एक्स ले एक्स स्क्वायर लाने की विधि, ठीक है ना, एक्स देखिए हमारा यह था, एक्स स्क्वायर था फलन, फलन का डीसी किए तो टू एक्स हो गया, लेकिन अब टू एक्स से एक्स स्क्वायर, ठीक है ना, टू एक्स ले एक्स स्क्वायर लाने की विधि जो होती है, यह विधि आप लोगों की समाकलन कहलाती है, समझ गए ना, कौन विधि कहलाती है, समाकलन। तो आप लोगों को यहां से समझ में आ गया होगा mere pyare साथियों कि आप लोगों का अवकलन और समाकलन क्या होता है। यानी जो हमारा एक बार फलन था, फलन को हम लोग ब्रेक करके कुछ कर दिए, समझ गए ना, तो फिर उस टूटे हुए भाग से फिर हमारा फलन, फलन का मान लाने की प्रक्रिया क्या कहलाती है, समाकलन। आप लोग समझ में आ गया। जैसे आप लोगों को हम एगो और ही एग्जाम्पल देते हैं, आप लोग यहाँ पर देखिएगा। जैसे mere pyare साथियों आप लोग देखिएगा कि d अपॉन का डी एक्स, समझ गए ना, यहाँ पर देखिएगा कि log x, समझ गए ना, क्या हो गया, log x। तो log x का डीसी क्या होता है mere pyare साथियों, वन बटा एक्स पढ़ाए है ना कि log x का डिफरेंशिएशन वन बटा एक्स होता है। तो log x से वन बटा एक्स जाने की विधि, ठीक है ना, ऐसा विधि जो log x का मान वन बटा एक्स कर दे, मतलब log x का मान वन बटा एक्स हो जाएगा, तो इसको कहलाते हैं, इसको कहते हैं अवकलन, समझ गए ना, क्या कहते हैं, अवकलन। आ वन बटा एक्स ले, ठीक है ना, देखिएगा वन बटा एक्स ले mere pyare साथियों देखिएगा कि वन बटा एक्स ले log x लाने की विधि कहलाती है समाकलन। ये आप लोग कंप्लीट जानकारी मिल गया होगा कि अवकलन और समाकलन क्या होता है। यानी अवकलन और समाकलन एक दूसरे का काट है, कटाव है। जैसे देखिएगा एक जहर होता है और एक जहर का एंटीडोट होता है, समझ गए ना, उसी प्रकार से अवकलन है तो अवकलन का एंटीडोट कौन है, समाकलन, समझ गए ना, क्या है समाकलन, मतलब यह एक दूसरे का एकदम समझिए कि विरोधी है, समझ गए ना, क्या है, यह एक दूसरे का एकदम विरोधी, एकदम खतरनाक दुश्मन है, एक दूसरे को देखना नहीं चाहता है, समझ गए ना, देखना नहीं चाहता, इतना समझिए, खतरनाक उल्टा है। अब यहाँ से mere pyare साथियों हम लोग आगे चलते हैं। देखिएगा यहाँ पर आप लोगों को लिखा गया है कि समाकलन किसे कहते हैं। देखिए लिखा गया है ना, समाकलन किसे कहते हैं, तो अवकलन का व्युत्क्रम समाकलन कहलाता है। एकदम सिंपल परिभाषा में आप लोगों को लिख दिए हैं कि जो अवकलन का व्युत्क्रम होता है ना mere pyare साथियों, यही हम लोग का समाकलन कहलाता है। तो जल्दी से आप लोग लिखिएगा कि समाकलन किसे कहते हैं। तो अवकलन जो है ना, अवकलन का जो हम लोग का यह व्युत्क्रम आप लोग देख रहे हैं, तो अवकलन का जो व्युत्क्रम है यही समाकलन कहलाता है। यहाँ से हम लोग का हो गया। और यहाँ से mere pyare साथियों हम लोग आगे चलते हैं। ये आप लोगों का अवकलन के बारे में हो गया कि अब अवकलन क्या होता है, इसके बारे में तो आप लोग कोई टेंशन कोई परेशानी नहीं होगा कि हम लोग का समाकलन क्या होता है। अवकलन का व्युत्क्रम, अवकलन का उल्टा क्या होता है समाकलन, और समाकलन का उल्टा अवकलन, समझ गए, दोनों एक दूसरे का उल्टा होता है, आप लोगों को याद रखना है। यहाँ से हम लोग आगे चलते हैं mere pyare साथियों। देखिएगा अब यहाँ पर आप लोगों को समझना है कि अब समाकलन में क्या क्या चीजें होती हैं। देखिएगा mere pyare साथियों, समाकलन की ये चिन्ह होती है, आप लोगों को याद रखना है, समझ गए ना। ये समाकलन का चिन्ह है, समझ गए ना। समाकलन को हम लोग ऐसे लिखते हैं, समाकलन। ये समाकलन का क्या है mere pyare बच्चों, ये समाकलन का हम लोगों का चिन्ह है, सिंबल है, समझ गए ना। ये समाकलन का क्या है, चिन्ह है। जैसे आप लोग देखिएगा यहां से हम लोग का डी अपॉन का डी एक्स, समझ गए ना, डी अपॉन डी एक्स, ये क्या होता है, ये तो अवकलन होता है ना। ये mere pyare साथियों बताए थे कि जब अवकलन होता है, समझ गए ना, जब हम लोग का अवकलन होता है तो हम लोग डी अपॉन डी एक्स लिखते हैं। मतलब यहाँ पर हम लोग कोई वैल्यू लिखते हैं, लिखते हैं ना, हम लोग क्या करते हैं, डी अपॉन डी एक्स में हम लोग को जो लिखना होता है हम यहाँ पर लिखते हैं, समझ गए ना, कहाँ पर, हम यहाँ पर लिखते हैं। उसी प्रकार से जब हम लोग का इस प्रकार का चिन्ह रहता है तो हम इसके आगे यहाँ पर, ठीक है ना, हम यहाँ पर लिखते हैं तो ये समाकलन का हमारा चिन्ह हो जाएगा और ये अवकलन का, समझ गए ना, ये अवकलन का हम लोग का यहाँ पर चिन्ह हो जाएगा। तो अब बताएंगे यहाँ से किसी को कोई दिक्कत परेशानी नहीं होनी चाहिए कि अवकलन का चिन्ह और समाकलन का चिन्ह क्या होता है। तो ये हो गया अवकलन और ये हो गया समाकलन। आप लोग को देखिए परेशानी होगा, देखिएगा आप लोग सांप देखिए ऐसे लीजिएगा ऐसे कर दीजिएगा, समझ गए ना, ऐसे लीजिएगा ऐसे कर दीजिएगा, ये सारे समाकलन के चिन्ह होंगे, समझ गए ना। आप लोग अपने कॉपी में पांच बार दस बार करिएगा, आप लोगों को समाकलन का चिन्ह देने आ जाएगा। इसमें जो लिखाएगा वह इसके आगे लिखाता है, समझ गए ना। समाकलन में जो भी आप लोगों को लिखाएगा इसके आगे लिखाता है, समझ गए। कहाँ लिखना है आप लोगों को आगे लिखना है, यहाँ पर, यहाँ पर आप लोगों को आगे लिखना है। आप लोग अपने कॉपी में आप लोग अपने बार रफ में ऐसे ऐसे करिए ना, ऐसे ऐसे करिए, पूरा मतलब ऊपरवा घुमा दीजिएगा और नीचे वो हल्का सा देखिए ऊपरवा हल्का सा कर लीजिएगा, लाइएगा सोचे फिर नीचे घुमा दीजिएगा, समझ गए ना।
ऊपरवा हल्का सा कर्व, फिर सोझे और फिर हल्का सा नीचे घुमा दीजिएगा, समझ ना। ऊपरवा देखिए हल्का सा कर्व, फिर सोझे नीचे और फिर आप लोग को नी-, नीचे हल्का सा घुमा देना है, बस हो गया Integration, समझ गए ना। तो Integration का सिंबल देना आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा आसान होगा, समझ गए ना। तो यहाँ से आप लोग एक बार थोड़ा सा सीख जाएंगे ना, तो यहाँ से mere pyare sathiyon सब कुछ आप लोगों का यहाँ से हो जाएगा। चलिएगा, यहाँ से आप लोग सीख गए होंगे, कोई दिक्कत कोई परेशानी आप लोगों को नहीं है। समाकलन का चिन्ह हो गया, अवकलन का चिन्ह हो गया, कहाँ पर लिखना है, कैसे करना है, ये सब हो गया। यहाँ से हम लोग आगे चलते हैं, देखिएगा तो अब समाकलन कई प्रकार के होते हैं, यो हम लोग को समझना जरूरी है कि समाकलन हम लोग पढ़ रहे हैं तो समाकलन की कई गो रूप होता है, चाहे आप लोग समझते हैं ना, जैसे आप लोग संज्ञा पढ़ते हैं तो संज्ञा के पांच गो भेद होता है, वैसा ही आप लोग का समाकलन है कि समाकलन के कई गो प्रकार होता है। तो mere pyare sathiyon समाकलन के दो प्रकार, एगो अनिश्चित और एगो निश्चित है। यानी आप लोगों को यहाँ से याद रखना समाकलन के दो गो प्रकार होगा, एगो अनिश्चित और एगो mere pyare sathiyon निश्चित, समझ गए ना। तो आप कहिएगा सर अनिश्चित और निश्चित में क्या अंतर है, मतलब अनिश्चित में कैसे काम होगा, निश्चित में कैसे काम होगा, ये आप लोगों का डाउट चल रहा है, समझ गए ना। तो mere pyare sathiyon आप लोग को सारा डाउट हम समझाते हैं कि समाकलन तो सबसे पहले मालूम चल गया कि दो प्रकार का होता है, एगो अनिश्चित और एगो हम लोगों का निश्चित। अब यहाँ से mere pyare sathiyon आते हैं, देखिएगा जैसे देखिएगा mere pyare sathiyon यहाँ पे कुछ आप लोगों को हम सिखाते हैं कंसेप्ट, समझ गए ना। ये कंसेप्ट आप लोगों को समझ गए ना, ये कंसेप्ट जो है आप लोगों को अपने दिमाग में रखना है, समझ गए ना। ये कंसेप्ट जो है यह आप लोगों को अपने दिमाग में रखना है, ध्यान से देखिएगा, समझ गए ना। इस कंसेप्ट को आप लोग क्या करना है, नहीं भूलना है। जैसे देखिएगा mere pyare bachchon आप लोग देखिएगा, जैसे हम लोग डिफरेंशिएशन करते हैं, समझ गए ना, डी अपॉन का डी एक्स करते हैं, तो यहाँ पर हम लोग साइन एक्स, चाहे साइन एक्स हो गया, चाहे हम लोग यहाँ पर एक्स स्क्वायर लेते हैं, तो एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन कितना होता है, टू एक्स होता है ना। जैसे mere pyare sathiyon तो आप लोग एकरा के क्या पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे कि एक्स स्क्वायर का, ठीक है ना, एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन एक्स के सापेक्ष हुआ है, हुआ है ना, यही ना पढ़ेंगे कि एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन हम लोग का एक्स के सापेक्ष हुआ है। तो आप लोग के माइंड में यह बात नहीं चला कि सर समाकलन भी किसी के रि-, ए, रिस्पेक्ट में होगा या नहीं। जैसे mere pyare sathiyon अवकलन जो होता है हम लोग का किसी ना किसी रिस्पेक्ट में होता है। यहाँ पर जैसे हम यहाँ पर डी देंगे और यहाँ पर हम mere pyare sathiyon d sine x दे देंगे, क्या देंगे, साइन एक्स। तो अब यहाँ पर जो हमारा फलन आएगा, ठीक है ना, यहाँ पर जो हमारा फलन आएगा, यहाँ पर जो फलन आएगा बाबू, वो हमारा साइन एक्स के रिस्पेक्ट में होगा, होगा ना। तो अवकलन जो होता है वह किसी ना किसी रिस्पेक्ट में होता है, किसी ना किसी के रिस्पेक्ट में। तो वो सही। अब आप लोगों को समाकलन जो होता है ना mere pyare sathiyon, ये भी आप लोगों का किसी ना किसी रिस्पेक्ट में होता है। कैसे देखिए, ये मेरे प्यारे साथियों समाकलन हो गया, हो गया ना। जैसे एकरा में नीचे कैसे आता है डी एक्स, तो एकरों में यहाँ पर एगो आएगा डी एक्स, समझ गए ना, यहाँ पर समझ गए डी एक्स आएगा और यहाँ पर जो फलन लिखना होगा फलन लिखाएगा, लेकिन यहाँ पर आपका डी एक्स रहबे करेगा। यानी कहा जाएगा कि जो समाकलन है वह एक्स के रिस्पेक्ट में है। जैसे यहाँ पर आप लोग बोलते हैं ना कि अवकलन, जो हमारा अवकलन है वह x के रिस्पेक्ट में है, यहाँ पर जो अवकलन है वह साइन के रिस्पेक्ट में है। तो यहाँ पर जो समाकलन है वह किसके रिस्पेक्ट में है बाबू, तो वह हमारा x के रिस्पेक्ट में है। तो आप लोगों को याद रखना है कि अवकलन भी किसी ना किसी रिस्पेक्ट में होता है, समाकलन भी किसी ना किसी रिस्पेक्ट में होता है। तो ये आप लोगों को याद रखना। जैसे देखिएगा यहाँ पर हम लोग का यह समाकलन हो गया और यहाँ पर मेरे प्यारे साथियों कोई ना कोई फलन होगा, ठीक है ना, कोई ना कोई हम लोग का यहाँ पर फलन होगा, हम यहाँ पर फलन लिख देते हैं। देखिएगा यहाँ पर हम मेरे प्यारे साथियों देखिएगा यहाँ पर हम लिख दिए फलन, समझ गए ना, फलन लिख दिए, और यहाँ पर डी और हम यहाँ पर लिख दिए साइन एक्स, क्या लिख दिए, साइन एक्स। तो मेरे प्यारे साथियों याद रखिएगा कि इस समाकलन के में जो हमारा यह फलन है, ठीक है ना, क्या है, जो हमारा यह फलन है यह किसके रिस्पेक्ट में हुआ है, तो बताना होगा कि जो हमारा समाकलन होगा वह साइन एक्स के रिस्पेक्ट में होगा, समझ गए ना। जिस तरह कहने का मेरा मतलब है कि जिस तरह हम लोग अवकलन जो है बाबू, समझ गए ना, जिस तरह हम लोग अवकलन किसी ना किसी रिस्पेक्ट में करते हैं उसी तरह हमारा समाकलन भी जो होता है ना वह भी किसी ना किसी रिस्पेक्ट में हम लोगों का होता है। तो अब आप लोग को याद रखना है, समझ गए ना, यहां से याद रखना है कि जब भी आप लोग समाकलन देंगे, समझ गए ना, जब भी आप लोग समाकलन देंगे ये डी वाला पार्ट आप लोग का हमेशा रहेगा, हमेशा, समझ गए ना। इसमें आप लोग ऐसा न समझिएगा कि इसमें इस यह पार्ट नहीं रहेगा, समाकलन में ये डी वाला पार्ट हमेशा रहता है। जैसे हम लोग अवकलन करते हैं, अवकलन, तो अवकलन में हमारा यह नीचे वाला पार्ट रहता है ना, आप लोग देखे होंगे यह नीचे वाला पार्ट हम लोग हमेशा लिखते हैं। जैसे हम यहाँ पर लिखेंगे कि डी अपॉन का डी एक्स और यहाँ पर ई के पावर एक्स लिखेंगे तो हमारा ई के पावर एक्स होगा, होगा ना। तो ये नीचे वाला पार्ट हम लोग का हमेशा होता है, होता है ना, डिफ्रेंसिएशन में यह नीचे वाला पार्ट हमेशा होता है कि किसके रिस्पेक्ट में हो रहा है। उसी तरह जब भी समाकलन हमारा होगा, जब भी हमारा समाकलन होगा, याद रखिएगा कि एक साथ डी और यहाँ पर एक्स जो भी लिखना होगा, लेकिन ये वाला पार्ट समाकलन में हमेशा रहेगा, ऑलवेज याद रखिएगा। यह जो पार्ट है आप लोग का समाकलन में हमेशा रहेगा, इसके बिना अस्तित्व नहीं है, समझ गए ना, इसके बिना क्या है, अस्तित्व नहीं है। तो आप लोग एक के याद रखिए। समाकलन के बारे में टोटल कंप्लीट जानकारी आप लोगों को दे दिए हैं कि समाकलन में कैसे क्या क्या चीज आप लोगों को करना है। यहां से हम लोग आगे आते हैं, देखिएगा हम लोग सबसे पहला आते हैं, देखिएगा कि अनिश्चित समाकलन, समझ गए ना। यहां पर मेरे प्यारे साथियों आप लोग देखिएगा।
पहला है आप लोग का अनिश्चित समाकलन, मतलब इंडिफिनिट Integration, समझ गए ना। इंडिफिनिट Integration यानी अनिश्चित समाकलन हम लोग का क्या होता है। समाकलन दो प्रकार के, एगो अनिश्चित आ एगो हम लोग का क्या होता है निश्चित। ये तो आप लोग को याद है ना कि समाकलन दो प्रकार के, एगो अनिश्चित आ एगो निश्चित। अनिश्चित देखिएगा, जैसे mere pyare साथियों कोई भी हम लोग का चीज होता है, समझ गए, जैसे कोई भी चीज होता है, जैसे आप लोग का देखिए कोई गाड़ी ही है, उसमें आप लोग एक लीटर पेट्रोल डालते हैं मोटरसाइकिल में, तो उसका फिक्स है कि वह इतना किलोमीटर ही जाएगा, समझ गए ना। और समझिए कि mere pyare साथियों, और कोई ऐसा होता है इसका कोई लिमिटेशन नहीं है, समझ गए जैसे आंधी तूफान आता है तो इसका कोई लिमिटेशन नहीं है, कब बंद होगा कब जाएगा, इसका कोई लिमिट नहीं है। लेकिन कोई चीज़ जो होता है वो फिक्स होता है, क्या होता है, फिक्स होता है। तो वही आप लोगों का समाकलन है, ठीक है ना। समाकलन कि mere pyare साथियों कि इसका एगो चीज तो फिक्स रहेगा कि हमको यहाँ से यहाँ तक ही जाना है, आ एक ऐसा रहेगा जो ना कि कोनो लिमिटे नहीं रहेगा, मतलब कुछ भी हो सकता है। तो mere pyare साथियों अनिश्चित समाकलन और निश्चित क्या होता है समझेंगे, लेकिन सबसे फर्स्ट में हम लोग क्या करेंगे कि अनिश्चित समाकलन को हम लोग अच्छे से समझेंगे, उसके बाद हम समझाएंगे निश्चित। आज के class में दोनों समझाएंगे, अनिश्चित और निश्चित दोनों क्या होता है। तो यहाँ पर देखिएगा अनिश्चित के बारे में आप लोग समझाते हैं। जैसे mere pyare साथियों ये हम लोग का Integration का चिन्ह हो गया, समझ गए ना। यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं ये हम लोग का Integration का चिन्ह हो गया, हो गया ना, Integration का चिन्ह हो गया। Integration के चिन्ह में हम मान लेते हैं कि यह हमारा फलन है, क्या है, फलन है, फलन है ना, फलन है। और इसका हम लोग डिफर-, Integration करेंगे x के रिस्पेक्ट में, करेंगे ना। तो यहाँ पर देखिएगा तो हम लोग एफ एक्स करेंगे mere pyare साथियों, तो आप लोग को हम इधर कुछ दिखाते हैं, देखिएगा हम यहाँ पर d अपॉन का डी एक्स लेते हैं, समझ गए ना, और यहाँ पर हम लोग एफ एक्स करते हैं, क्या करते हैं, एफ एक्स। तो देखिएगा d अपॉन डी एक्स फलन का, फलन का डिफरेंशिएशन करेंगे तो क्या आएगा, एफ डैश एक्स आएगा, आएगा ना mere pyare साथियों। देखिएगा यहाँ पर आप लोग बताना है कि फलन का मतलब एफ एक्स का, समझ गए ना, एफ एक्स का डिफरेंशिएशन करेंगे तो क्या आएगा, एफ डैश आएगा। और यहाँ से mere pyare साथियों ऐसा रूल, ठीक है ना, जो हमारा यहाँ पे क्या हो गया, एफ डैश एक्स हो गया, तो एफ डैश एक्स ले, समझ गए ना, एफ डैश एक्स ले हमारा फलन आ जाए, यह होता है समाकलन, समझ गए ना, क्या होता है समाकलन। आप प्लस के हम लोग सी जोड़ देंगे, समझ गए ना, क्या करेंगे हम लोग सी जोड़ देंगे। यह सी चाहे के क्यों जोड़ते हैं आप लोगों को तुरंत अभी बताएंगे, अभी बताएंगे। देखिएगा यहाँ पर आपको क्या समझना है कि हमारा एगो फलन था, क्या था, एगो फलन, तो फलन का हम लोग डीसी करते हैं तो एफ डैश एक्स आता है, आता है ना। फलन का हम लोग डीसी करते हैं तो एफ डैश एक्स आता है। तो ऐसन विधि, ऐसन विधि जौन अवकलित फलन से फलन ला दे तो इस विधि को समाकलन कहते हैं, समझ गए ना। तो याद रखिएगा कि अवकलित फलन से फलन अवकलित फलन से फलन लाने की जो विधि होती है वह समाकलन कहलाती है। तो यानी देखिए एफ एक्स ले एफ डैश हो गया अवकलन से, और एफ डैश ले एफ एक्स आएगा समाकलन से। तो आप लोग देख रहे हैं कि यहाँ पर हमारा एफ डैश एक्स है, तो एफ डैश एक्स ले हमारा क्या आ गया, एफ एक्स आ गया ना। तो ये जो हमारा एफ डैश एक्स ले एफ एक्स जो आता है, यही विधि हमारा होता है समाकलन। समझ गए बाबू लोग ना, यही क्या होता है हम लोग का समाकलन आप लोग का होता है। अब यहाँ देखिएगा कि अब अनिश्चित में हम लोग को क्या क्या पढ़ना है, आप लोग यहाँ से देखिएगा ध्यान से, समझ गए ना, यहाँ से आप लोगों को ध्यानपूर्वक देखना है। देखिएगा यहाँ पर मेरे प्यारे साथियों, देखिएगा कि यहाँ पर हम लिखते हैं कि डी अपॉन का डी एक्स, समझ डी अपॉन डी एक्स, और यहाँ पर हम लिखते हैं एफ एक्स। क्या करते हैं, एफ एक्स। तो हम लोग एफ एक्स का डी सी करेंगे तो क्या आएगा बाबू, एफ डैश एक्स आएगा, आएगा ना, एफ डैश एक्स आएगा। और मेरे प्यारे साथियों देखिएगा यहाँ से, समझ गए ना, यहाँ से आप लोग देखिएगा कि यहाँ पर लिखते हैं डी अपॉन का डी एक्स, और यहाँ पर हम लिखते हैं कि एफ एक्स, समझ गए ना, एफ एक्स आ प्लस का हम यहाँ पर सी लिखते हैं, समझ गए ना। आ एकर हम लोग अवकलन कर, देखिएगा फलन का अवकलन करेंगे तो फलन का अवकलन करेंगे तो हमारा एफ डैश एक्स आ जाएगा, आ जाएगा ना। फलन का अवकलन करेंगे तो एफ डैश एक्स हो गया। आ ये सी का हम लोग क्या करेंगे, डी सी करेंगे तो सी हमारा अचर है तो इसका जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लोग का डी सी का आंसर क्या हो गया, एफ डैश एक्स आ गया। तो मेरे प्यारे साथियों आप लोग यहाँ से देखिए कि हम लोग फलन का, ठीक है ना, फलन का अवकलन कर रहे हैं तो एफ डैश एक्स आ रहा है, आ एगो फलन आ प्लस अचर संख्या, देख रहे हैं ना, सी हमारा क्या है बाबू, यहाँ पर देखिए सी हम लिख देते हैं कि सी हमारा यहाँ पर एगो अचर है, तो फलन आ प्लस अचर का डीसी करते हैं तो फलन का जब डीसी किए तो एफ डैश एक्स हो गया, और जब अचर का डीसी किए तो जीरो हो गया, तो एफ डैश एक्स आ गया। तो मेरे प्यारे साथियों फलन का भी डीसी हो गया एफ डैश एक्स, आप फलन प्लस अचर का भी डीसी जो आ रहा है वह हमारा एफ डैश एक्स ही आ रहा है, आ रहा है ना। तो मेरे प्यारे साथियों आप लोग बताइएगा कि हम यहाँ से जो हम लोग एफ डैश एक्स, ठीक है ना, एफ डैश एक्स का हम लोग समाकलन करेंगे तो हमारा क्या आएगा, एफ एक्स हम लोग लिखेंगे, या मेरे प्यारे साथियों समाकलन जब हम लोग करेंगे तो एफ डैश एक्स आ प्लस का, सॉरी एफ डैश एक्स आ इंटू का यहाँ पर हम आप लोगों को लिख देते हैं एफ एक्स आ प्लस का हम सी लिखते हैं, समझ गए ना। क्या करते हैं हम यहाँ पर आप लोगों को सी लिख देते हैं। तो अब मेरे प्यारे साथ बताइएगा दोनों में से कौन बेस्ट रहेगा, दोनों में से हाई वाला बेस्ट आप लोगों को रहेगा। एक मिनट रुक जाइए।
यहाँ पर आप लोग देखिएगा बाबू, यहाँ पर हम Integration समझ गए ना, और यहाँ पर हम आप लोगों को लिखते हैं एफ एक्स और यहाँ पर डी एक्स है, तो यहाँ पर हम लोग का आंसर आएगा एफ डैश एक्स आएगा। तो अब आप लोग दोनों में से कौन लिखना बेस्ट होगा? तो मेरे प्यारे साथियों आप लोगों के सामने दोनों ऑप्शन है कि फलन का अवकलन कर रहे हैं तो एफ डैश एक्स आ रहा है, आप फलन में कोनो अचर जोड़ के फिर भी हम एक डीसी कर रहे हैं तो भी हमारा फलन मतलब एफ डैश एक्स आ रहा है। तो आखिर दोनों में से आंसर दिया जाए कौन, मतलब कि एफ एक्स देखिएगा यहाँ पर मेरे प्यारे साथियों, यहाँ पर तो डैश होगा ना, एक मिनट, यहाँ पर यहाँ पर देखिएगा कि अवकलित फलन का हम लोग जो आंसर देंगे वो फलन देंगे या अवकलित फलन का जो समाकलन का आंसर देंगे वह एफ एक्स प्लस सी देंगे, दोनों में से कौन बेस्ट रहेगा? तो मेरे प्यारे साथियों दोनों में से जो बेस्ट होता है ये आप लोग का गलती होता है और ये आप लोग का सही होता है, समझ गए ना। दोनों में से आप लोग याद रखिएगा ये वाला सही होता है। क्यों? क्योंकि हम लोग जरूरत पड़ने पर मतलब जरूरत पड़ने पर अचर संख्या का मान जीरो भी हम लोग लिख सकते हैं, समझ गए ना। लेकिन हम एकरा में अपना मन से कुछ ऐड नहीं कर सकते हैं क्योंकि एकरा में एकदम श्योर आंसर आ रहा है एफ एक्स से। तो एकरा में अचर संख्या जोड़ना इसलिए ज़्यादा फायदेमंद होगा कि हम जरूरत पड़ने पर हम अंत में लिख सकते हैं कि इसमें कि इसमें अचर संख्या का मान जीरो है। इसीलिए आप लोगों को जब भी अनिश्चित में, अनिश्चित समाकलन में जब भी आप लोगों को Integration करना है तो जब भी आप लोग आंसर देंगे तो लास्ट में आप लोगों को सी जोड़ना ही होगा, समझ गए ना। क्या करना होगा, लास्ट में आप लोगों को सी जोड़ना ही होगा। ये आप लोग हम समझाना चाहते थे। तो यानी आप लोग यहाँ से टोटल समझ गए होंगे कि अनिश्चित समाकलन में क्या करना है कि जब भी हम लोग अनिश्चित समाकलन में हम लोग समाकलन करेंगे तो मेरे प्यारे बच्चों लास्ट में जो आंसर आएगा उसमें हम लोग को अचर संख्या एगो जोड़ना होगा। तो अचर संख्या के रूप में आप लोग सी चाहे के दो गो ही जोड़िएगा। जैसे आप लोग यहाँ देखिएगा मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर हम लोग का एफ एक्स और प्लस का हम लोग के भी लिख सकते हैं, समझ गए ना। ये दोनों आप लोग का वैलिड होता है, दोनों में से दोनों आप लोग का सही होता है। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि सर सी चाहे के दोनों में से कोनो हम लोग जोड़ सकते हैं, तो हम लोग कौन जोड़ेंगे, सी चाहे के। देखिए अब आपका दिल दिमाग जवन कहे वो करिएगा एग्जाम में, लेकिन एक एक करिएगा एग्जाम में, न कि आधावा में सी या आधावा में की, वो वाला काम मत करिएगा। आप लोग दोनों लिख सकते हैं, दोनों सही होता है, दोनों के लिए कोई मतलब कोई प्रतिबंध नहीं है कि हाँ ये सही होगा ये गलत है, लेकिन सी चाहे के दोनों में से कोई एगो लिख सकते हैं। लेकिन परीक्षा में जब आप लोग अपने कॉपी में लिखेंगे, चाहे अभी से ही जब आप लोग अपने समाकलन करेंगे, तो कोई एगो पे हाथ बैठा लेंगे, चाहे सी पे चाहे के पे, समझ गए ना। तो आप लोगों को मेरे प्यारे साथियों क्या करना है, दोनों में से कोनो एगो पे अपना हाथ बैठा लेना है कि हमको सी लगाना है कि के लगाना है, लेकिन दोनों का दोनों सही होता है, आप लोगों को एक के यूज करना है। ये हो गया। तो अनिश्चित समाकलन में क्या याद रखना है कि जब भी समाकलन करेंगे तो हम लोगों को एगो अचर संख्या जोड़ना होगा, समझ गए ना, क्या होगा, जोड़ना होगा। उसके बाद मेरे प्यारे साथियों आप लोग कुछ यहाँ पर हम बताना चाहते हैं, ध्यान से देखिएगा। देखिएगा मेरे प्यारे साथियों, सबसे पहला, ठीक है ना, सबसे पहला आप लोग हम यहाँ पर बता रहे हैं बेसिक, समझ गए ना, ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर आप लोग हम बेसिक बताते हैं Integration का, ध्यान से देखिएगा। यह हो गया हमारा Integration. यहाँ पर कोई आपको देता है, ठीक है ना, यहाँ पर आप लोग देखिएगा कि कोई आपको देता है एफ एक्स, समझ गए ना, कोई देता है आप लोगों को एफ एक्स और बोलता है कि इसका समाकलन करो, ठीक है ना, तो ये समाकलन गलती होता है एक नंबर में, समझ गए ना। यहाँ पर लिखिएगा। ओकरा बाद आप लोग का ये हो गया Integration, समझ गए ना, ये आप लोग का Integration हो गया। यहाँ पर आप लोग का एफ एक्स समाकलन किसके रिस्पेक्ट में होना चाहिए, ये जरूरी है, समझ गए ना, ये वाला तरीका आप लोग का सही है, समझ गए ना, क्योंकि एकरा में हम लोग का डीएक्स होना चाहिए, समझ गए ना। जिस भी समाकलन में याद रखिएगा, जिस भी समाकलन के चिन्ह में हमारा डीएक्स नहीं होगा वह समाकलन गलती माना जाएगा, समझ गए ना। तो ये समाकलन जो है बाबू लोग आप लोग का रॉन्ग है, समझ गए ना। ये समाकलन क्या है आप लोग का रॉन्ग है, क्यों? क्योंकि एकरा में समाकलन किसके रिस्पेक्ट में हो रहा है पता नहीं चल रहा है, पता चल रहा है बताइएगा तो ये समाकलन किसके रिस्पेक्ट में हो रहा है पता चल रहा है, कहेगा सर पता नहीं चल रहा है। तो जिस समाकलन में पता नहीं चला कि कौना के रिस्पेक्ट में हो रहा है तो आप क्या करेंगे, कुछ पता नहीं चलेगा कि हाँ क्या करना है क्या नहीं करना है, तो इसीलिए ये विधि आप लोगों को रॉन्ग माना जाएगा। और समाकलन याद रखिएगा कि यहाँ पर जिसके रिस्पेक्ट में दिया रहेगा ये आप लोगों को सही माना जाएगा, ये वाला विधि आप लोगों का सही होता है। यानी कहने का अर्थ है कि उस कि ओकरा में आपका डीएक्स होना चाहिए, समझ गए ना, जिस भी समाकलन करेंगे आप लोग का उसमें डीएक्स होना चाहिए। ये हो गया आप लोगों का बेसिक रूल। ओकरा बाद मेरे प्यारे साथियों याद रखिएगा, जैसे आप लोग को यहाँ पर एगो और रूल आप लोग बताते हैं कि हम लोग का देखिएगा कि यहाँ से हम लोग का डी अपॉन का डीएक्स हो गया, समझ, डी अपॉन का देखिएगा यहाँ पर डी अपॉन डी एक्स हो गया। ओकरा बाद मेरे प्यारे साथियों, ठीक है ना, ओकरा बाद हम लोग का यहाँ पर Integration हो गया, समझ गया ना, यहाँ पर क्या हो गया Integration हो गया। और यहाँ पर हम लोग का क्या है फलन है, समझ गया ना, क्या है बाबू फलन है। और यहाँ पर हम लोग का डीएक्स है, क्या है डीएक्स है। इसका आंसर क्या होगा, तो मेरे प्यारे साथियों याद रखिएगा डिफरेंशिएशन और समाकलन एक दूसरे को खत्म कर देगा, बर्बाद कर देगा। जैसे जहर और जहर का एंटीडोट एक दूसरे को क्या करता है, खत्म कर देता है। तो मेरे प्यारे साथियों डी अपॉन का डीएक्स याद रखिएगा यहां से, समझ गए ना आप लोग, आप लोग का मेरे प्यारे साथियों यहाँ देखिएगा कि आपका डी अपॉन का डीएक्स और आपका Integration दोनों खत्म होगा। यहाँ से जो आंसर आएगा वह आएगा हमारा फलन, समझ गए ना, क्या आएगा फलन आ जाएगा। तो Integration और डिफरेंशिएशन एक दूसरे को खत्म कर देता है। ऐसे आप लोगों को ऐसे भी घुमा के दे सकता है कि आप लोग का Integration, समझ गए ना, ओकरा बाद आप लोग को अंदर दे देगा यहाँ से कि डी अपॉन का डी एक्स और यहाँ से आप लोग को दे देगा एफ एक्स, समझ गए ना, एफ एक्स दे देगा और पूछेगा आंसर क्या होगा। तो मेरे प्यारे साथियों Integration और डिफरेंशिएशन एक दूसरे को बर्बाद कर देगा, खत्म कर देगा। तो यहाँ से जो आएगा हम लोग का आता है एफ एक्स, समझ गए ना, क्या आ जाएगा एफ एक्स। तो ये आप लोग याद रखिएगा कि डिफरेंशिएशन और Integration एक दूसरे को खत्म कर देगा, समझ गए ना। बाकी आप लोग हम प्रूफ करके दिखाएंगे बाद में कि यह कैसे खत्म करता है। तब तक के लिए आप लोग इतना याद रखिए कि यह खत्म करता है। जब आप लोग को Integration करना सिखा देंगे ना तब या, वहीं पर आप लोगों को प्रूफ करके बताएंगे कि कैसे खत्म करता है। यह हो गया समाकलन का ये जो बेसिक प्रॉपर्टीज है, आप लोग क्या करना है बाबू लोग याद रखना है। ओकरा बाद एगो लास्ट प्रॉपर्टीज आप लोगों को याद रखना है कि mere pyare साथियों यहाँ से हम लोग एफ एक्स, समझ गए ना, यहाँ देखिएगा एफ एक्स और यहाँ से हम लोग डी एक्स करेंगे तो इसका जो भी आंसर आएगा, ठीक है ना, याद रखिएगा कि अगर जो भी आंसर आएगा, मतलब अनिश्चित समाकलन में जो भी हम लोग समाकलन का आंसर देंगे तो समाकलन का जब आंसर देंगे ना तो लास्ट में हम लोग क्या करना है कि आप लोगों को सी जोड़ना है और चाहे आप लोगों को क्या करना है सी और चाहे के आप लोगों को जोड़ देना है। वो तो बताए थे लेकिन फिर से बता दे रहे हैं, ये आप लोगों को काम करना है, दोनों का दोनों आप लोगों का विधि सही होता है, तो आप लोगों को याद रखना है। बस यही आप लोग का मेन है, समझ गए ना। यहाँ से आप लोग समझ गए समाकलन का बेसिक रूल, बेसिक प्रॉपर्टी जो होता है आप लोगों को समझा दिए हैं। यहाँ से हम लोग आगे चलते हैं, देखिएगा अब, अब आता है आप लोगों का निश्चित समाकलन, समझ गए ना कि निश्चित समाकलन हम लोगों का क्या होता है। अब देखिए निश्चित समाकलन आप लोग समझाते हैं। देखिए सबसे पहले, सबसे पहले mere pyare साथियों देखिएगा कि हम लोग का ये तो समाकलन हो गया, ये आप लोगों को चिन्ह के बारे में अच्छे तरह से जानकारी है कि यह हम लोग का समाकलन का चिन्ह होता है। समाकलन के चिन्ह में आप लोग क्या होगा ना कि यहाँ पर एगो लिमिट देगा, यह लिमिट ए होगा और यह आपका लिमिट बी होगा। यहाँ पर हम लोग का फलन एफ एक्स रहेगा और यहाँ पर हम लोग का डी एक्स रहेगा। तो यहाँ पर जो हम लोग का आंसर आएगा वह आएगा एफ एक्स, समझ गए ना। यहाँ पर जो हम लोग का आंसर आएगा एफ एक्स, एकर हम लोग यहाँ पर देंगे ए और यहाँ पर हम लोग देंगे बी। यह समाकलन का ये जो आप लोग, ये जो आप लोग ये वाला फॉर्मेट देख रहे हैं ना, ये वाला जो फॉर्मेट आप लोग देख रहे हैं, यह फॉर्मेट आप लोग का होता है निश्चित समाकलन का, समझ गए ना। ये फॉर्मेट क्या होता है, निश्चित समाकलन का फॉर्मेट आप लोगों का होता है। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है। ओकरा बाद देखिएगा ये जो आप लोग ये देख रहे हैं ना, ये वाला एकर नाम होता है mere pyare साथियों लोअर लिमिट, याद रखिएगा, समझ गए ना। एकर आप लोगों को यहाँ से याद रखना है कि एकर जो आप लोगों का मान होता है लोअर, ठीक है ना, लोअर लिमिट।
आप लोगों को याद रखना है कि एकर नाम होता है लोअर लिमिट और एकर जो नाम होता है ना मेरे प्यारे साथियों, एकर नाम बोलते हैं अपर लिमिट। समझ गए ना, अपर लिमिट हम लोग बोलते हैं। बस निश्चित समाकलन के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है ना, याद रखिएगा, आप लोग को पढ़ाएंगे बाद में। अभी जो टोटल कंप्लीट पढ़ना है ना वो पढ़ना है अनिश्चित समाकलन। जहिया आप लोग का निश्चित समाकलन चालू होगा ना, वहाँ पर इसके बारे में और ही इसका कहानी, इसका स्टोरी खोलेंगे। अभी इसका स्टोरी इतने पर क्लोज करते हैं। बस आप लोगों को पहचानने आना चाहिए कि निश्चित समाकलन कौन होता है और अनिश्चित समाकलन क्या होता है। यदि समाकलन के नीचे और ऊपर कोई लिमिट लगा दिया तो इस नीचे वाले को बोलते हैं लोअर लिमिट और ऊपर वाले को बोलते हैं अपर लिमिट, और ये आप लोग का रहता है, समझ ना, यही फॉर्मेट आप लोग का रहता है। बाकी इसका स्टोरी जब हम निश्चित समाकलन जब चालू करेंगे तो वहाँ पर इसका स्टोरी यहीं से, मतलब पूरा जैसे अभी बताए हैं, यहीं से बेसिक से आप लोगों को चालू करेंगे। अभी फिलहाल हम लोग पढ़ेंगे अनिश्चित समाकलन। देखिएगा अभी फिलहाल हम लोग क्या करना है कि अभी फिलहाल हम लोग को अनिश्चित समाकलन के बारे में हम लोगों को पढ़ना है, इनडिफिनिट Integration के बारे में हम लोग को पढ़ना है कि अनिश्चित समाकलन क्या होता है। अब पढ़ना क्या है, अनिश्चित समाकलन आप लोग बढ़िया से जान गए हैं कि अनिश्चित समाकलन में लिमिट नहीं होता है, जानते हैं ना। अनिश्चित समाकलन में क्या होता है mere pyare साथियों, अनिश्चित समाकलन में हम लोग का लिमिट नहीं होता है। तो यहाँ से dx देना अनिवार्य है mere pyare साथियों, dx देना क्या है, अनिवार्य है। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, जो भी हमारा आएगा, ठीक है ना, जो भी हमारा यहाँ से आएगा एफ एक्स, तो लास्ट में हम लोग को क्या करना होगा, हम यहाँ पर के जोड़ देंगे। समझ क्या करेंगे, हम यहाँ पर के जोड़ देंगे। यह आपका हो गया अनिश्चित समाकलन का रूल। ऐसा ही आप लोग करना है, मतलब अनिश्चित समाकलन का जब भी आप लोग Integration का चिन्ह, तो आप लोग सोच रहे हैं सर हम लोगों को अचर संख्या कब जोड़ना है, तो जब यहाँ से समाकलन हटेगा, ठीक है ना, जब समाकलन हटेगा तब आप लोगों को के लगाना है, ऐसे नहीं लगाना है, समझ गए ना। जब समाकलन का चिन्ह हटेगा तब आप लोग के, मतलब जब आप लोग समाकलन करेंगे तो करने के दौरान ही आप लोग यहाँ पर अचर संख्या जोड़ देंगे, और यह अंतिम तक आप लोग लास्ट तक आंसर में भी यही के लिखना है, ना कि एक लाइन दिए फिर लास्ट में जब आंसर दे रहे हैं तो हटा देते हैं, नहीं, यही आपका कंप्लीट आंसर भी दिया जाएगा, समझ गए ना। एग्जाम में यही आप लोग कंप्लीट आंसर देना है। चलिए यहाँ से हम लोग आगे बढ़ते हैं। चलिएगा यहाँ देखिएगा mere pyare साथियों, स्टैंडर्ड Formula, समझ गए ना, और समाकलन का सूत्र। <coughs> अनिश्चित समाकलन में mere pyare साथियों आप लोग का यहाँ से अनिश्चित समाकलन में हम लोग समाकलन के 20 सूत्र को देखेंगे, समझ गए ना। अनिश्चित समाकलन क्या करेंगे हम लोग 20 सूत्र को हम लोग यहाँ से डिस्कस करेंगे और आप लोग को यहाँ से ध्यान पूर्वक इन सारे 20 जो फॉर्मूले हैं इन लोगों को आप लोग क्या करना है, कंप्लीट यहाँ से करना है। हम लोग आगे आते हैं, देखिएगा mere pyare साथियों, आप लोग सबसे पहले अपने कॉपी में यहाँ पर सूत्र लिख देंगे और यहाँ से आप लोग को एक गो सूत्र आप लोग क्या करना है, एक गो सूत्र आप लोग को याद रखना है समाकलन का। और सूत्र कैसे याद करना है, एकदम आप लोग को सिंपल एंड साधारण फॉर्मेट के द्वारा आप लोग को बताएंगे। चलेगा, देखिए यह mere pyare साथियों आप लोग का अवकलन है और यह आप लोग का समाकलन है। आप लोग देखते हैं ना, आप लोग का mere pyare साथियों ये वाला जो है आप लोगों का अवकलन है और यह आप लोगों का समाकलन है। तो ये वाला सूत्र तो आप लोगों को याद होगा और इसी सूत्र के बेसिस पे आपका यह सूत्र लिखाएगा। देखिए कैसे mere pyare साथियों, आप लोग यहाँ पर देखिएगा, हम लोग को क्या करना है कि x के पावर n प्लस वन बाटा में n प्लस वन का डिफरेंशिएशन क्या होगा, x के पावर n होगा। कैसे होगा देखिए, हम यहाँ पर करके बताते हैं कैसे होगा। देखिए पावर में कितना है, n प्लस वन है ना, तो पावर में n प्लस वन यहाँ पर ला देंगे, समझ गए ना। क्या करेंगे mere pyare साथी, देखिएगा यहाँ पर आप लोगों का n आ प्लस का वन आ गया ना, n प्लस वन आ गया। ओकरा बाद देखिएगा हम एकरा में से एगो माइनस करेंगे ना, तो n प्लस वन में से एगो माइनस करेंगे तो हम लोग का x के पावर n आ जाएगा, आ जाएगा ना। n प्लस वन में से एक माइनस करेंगे तो n ना बचेगा, n हो गया। और हम लोग का नीचे क्या है, नीचे हम लोग का n प्लस वन है, तो हम लोग का n प्लस वन और n प्लस वन कट गया तो क्या बचेगा, x के पावर n बचेगा। तो x के पावर n यहाँ पर आ गया, तो आप लोग यहाँ से समझ गए होंगे कि x के पावर n प्लस वन और बाटा में n प्लस वन का जो डिफरेंशिएशन होता है वह x के पावर n होता है। तो mere pyare साथियों समाकलन में x के पावर n का समाकलन में क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर dx है ना, समाकलन देख रहे हैं ना आप लोग, हर एक जगह आप लोग को dx मिलेगा, समाकलन में हर एक जगह आप लोग को dx मिल रहा है। देखिए इसका आंसर ये हुआ, तो समाकलन में एक और आंसर ये होगा, उल्टा एकदम भाई, डिफरेंशिएशन में इसका आंसर ये हुआ तो समाकलन में एक और आंसर ये होगा, समझ गए ना। तो यहाँ पर देखिए x के पावर n का जो समाकलन है हम लोग का x के पावर n प्लस वन बाटा में n प्लस वन करना है। जैसे देखिए आप लोग कैसे करना है, आप लोग को x के पावर n जो भी मिलेगा ना तो ओकर पावरवा में एगो जोड़ देना है। क्या करना है, पावरवा में, पावर में क्या करना है, एगो जोड़ देना है और वही पावर जो है ना आप लोगों को नीचे लिख देना है, समझ गए ना। वही पावर ऊपर लिख, मतलब पावर में एक जोड़ना है और जो पावर ऊपर है ना ओकरा के उठा के आप लोगों को नीचे ला देना है, बस यही आप लोगों को करना है। यह हो गया आप लोग का x के पावर n का, याद रखना है। यहाँ देखिए जैसे आप लोग डिफरेंशिएशन में क्या याद किए हैं कि log x का डिफरेंशिएशन वन बटा एक्स होता है, होता है ना।
डिफ्रेंसिएशन में लॉग एक्स का डिफ्रेंसिएशन वन बटा एक्स होता है, तो Integration में वन बटा एक्स का मान कितना होगा, लॉग एक्स होगा। और यहाँ लास्ट में आप लोग देख रहे हैं ना, के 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 चल रहा है, कोई दिक्कत है? लॉग एक्स का वन बटा एक्स, तो एक में वन बटा एक्स के लॉग एक्स है। यहाँ देखिए ई के पावर एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है, ई के पावर एक्स, तो हम लोग का समाकलन में भी ई के पावर एक्स का क्या होगा, ई के पावर एक्स प्लस के। क्लियर। चौथा नंबर देखिए कि ए के पावर एक्स का, समझ गए ना मेरे प्यारे साथियों, ए के पावर एक्स का अवकलन क्या होता है, ए के पावर एक्स इंटू आधार ई पे लॉग ए, तो एकरा में समाकलन में क्या होता है, ए के पावर एक्स का, ए के पावर एक्स। और मेरे प्यारे साथियों जो है आधार ई पे लॉग ए है, ये तो हम लोग का अचर है ना, तो समाकलन में जो अचर होता है वो बाटा में आता है, याद रखिएगा। यहाँ पर आप लोग कहीं लिख लेंगे कि समाकलन में जो एक्स का गुणांक होता है वह कहाँ आता है, बाटा में आता है। तो यहाँ आप लोग याद रखिएगा कि आधार ई पे लॉग जो ए है जो है ना बाबू, यह हम लोग का बाटा में आएगा। कहाँ आएगा, ये हम लोग का बाटा में आता है। बस यहाँ से हो गया चौथा। तो आप लोग चार फॉर्मूले आप लोगों को याद हो गए होंगे। यहाँ से आते हैं देखिए पांचवा नंबर में कि हम लोग का x का डिफ्रेंसिएशन याद है कि आप लोग को यहाँ पर भी x है और यहाँ पर भी x है। यदि x का डिफ्रेंसिएशन पूछता है तो हम लोग वन लगाते हैं, लगाते हैं ना, x का डिफ्रेंसिएशन हम लोग वन लगाते हैं। लेकिन एकरा में खाली d के साथ x रहेगा ना, देखिए एकरा पे यहाँ पर आगे कुछ नहीं है, एक है, समझ गए ना, आगे क्या है कुछ नहीं है, आप लोग का एक है। तो d के साथ जवन रहता है वही आंसर होता है। देखिए d के साथ x है तो x होगा, d के साथ यहाँ पर साइन एक्स रहेगा तो साइन एक्स होगा, d के साथ y रहेगा तो y होगा, समझ गए ना। याद रखना है कि d के साथ जवन रहता है वह आंसर होता है। और ये आप लोग का सूत्र छोटा है, देखे में छोटा है बाबू, समझ गए ना, लेकिन जब एग्जाम में आता है ना तो तहलका एकदम तूफानी हवा चलने लगता है, याद रखना है। देखिए जैसे कहने का अर्थ है ना कि आपका यहाँ पर Integration हो गया, यहाँ पर d और यहाँ पर साइन एक्स है, क्या है साइन एक्स है, तो d के साथ क्या लगा है साइन एक्स, तो आपका आंसर हो जाएगा साइन एक्स। कहने का मतलब यह है कि एकरा d के साथ आगे बस एक होना चाहिए, समझ गए ना, d के साथ आगे एक होना चाहिए, बाकी d के साथ जवन रहेगा ना वह आंसर होता है, ये याद रखिएगा। यहाँ से आते हैं सिक्स नंबर में कि रूट एक्स का डिफरेंशिएशन होता है वन बटा में टू रूट एक्स होता है ना, रूट एक्स का वन बटा टू रूट एक्स है, तो वन बटा रूट एक्स का होता है टू रूट एक्स, समझ ना, कैसे ये दुआ के ए में गुना कर दीजिए, समझ, देखिए हई दुआ ला दीजिए है ना, तो हई दुआ है आएगा तो गुना में हो जाएगा, और जब एने हम Integration चढ़ा देंगे, देखिए हई दो आ जाएगा है या तो टू रूट एक्स हो गया ना, और वन बटा रूट एक्स का हो जाएगा टू रूट एक्स। समझ में आ गया होगा आप लोगों को क्या समझाना चाहते हैं। तो रूट एक्स का डिफरेंशिएशन वन बटा में टू रूट एक्स, तो वन बटा रूट एक्स के क्या हो जाएगा टू रूट एक्स हो जाएगा। यहाँ पर आइए मेरे प्यारे साथियों, कोई अचर का डिफरेंशिएशन क्या होता है, जीरो होता है, समझ गए ना मेरे प्यारे साथियों, कोई अचर का डिफरेंशिएशन क्या होता है, जीरो होता है।
लेकिन समाकलन में कोई अचर रहता है ना तो यह अचर आ जाएगा बहरी, और डी के साथ क्या लगल है, ध्यान से देखिए मेरे प्यारे साथियों, हम लोग का यह एम क्या है, अचर है, क्या है, एम अचर है, तो एम आ गया बहरी, देखिए एम बहरी आ गया, और डी के साथ क्या लगा है, एक्स, तो डी के साथ जो वन रहता है वह आंसर होता है, तो एक्स हो जाएगा, और लास्ट में हम लोग के जोड़ देंगे, बस हो गया ना। तो ये आप लोगों को याद रखना है, समझ गए ना, कोई यहाँ से दिक्कत परेशानी आप लोगों को नहीं। सात हो गया आठवां नंबर में। अब यहाँ देखिए ई के पावर क्या है बाबू, तो ई के पावर हम लोग का एम एक्स है, तो ई के पावर एम एक्स का जो डिफ्रेंसिएशन होता है वह ई के पावर तो एम एक्स होता है, लेकिन एक्स के गुना में क्या है, एक्स के गुना में हम लोग का एम है, तो एम गुना में आ गया। लेकिन इंटीग्रेशन में हम आपको यही समझाना चाहते थे कि बाबू ई के पावर एम एक्स का ई के पावर एम एक्स होगा, लेकिन एक्स के गुना में कितना है, एक्स के गुना में एम है, तो यह एम गुना में नहीं बाटा में आएगा। यानी हम आप लोगों को यह समझाना चाहते थे कि आप लोगों का अवकलन में जो x का गुणांक होता है वो कहाँ आप लोग लिखते हैं, गुना में, लेकिन आप लोग समाकलन में कहाँ लिखेंगे, बाटा में। कहीं नोट करके लिख लीजिएगा। यहाँ पर आप लोग मेरे प्यारे साथियों नोट करके अभी आप लोग लिखिए मेरे साथ, समझ गए ना, कि अवकलन में, समझ गए ना, अवकलन में, अवकलन में x का गुणांक, समझ गए ना, अवकलन में x का जो गुणांक होता है वह गुना में लिखा जाता है, गुना, सॉरी अवकलन छोड़िए ना, अवकलन के बारे में तो सब लिखवाइए दिए, समाकलन में चुपचाप लिख लीजिए कि समाकलन में, समाकलन में x का जो गुणांक हो, होता है, समझ, समाकलन में जो x का गुणांक होता है, x का गुणांक बाटा में, समझ गए ना, कहाँ बाटा में लिखते हैं। बस ये आप लोगों को लिख लेना है। इस समाकलन में जो x का गुणांक होता है वो कहाँ आता है, बाटा में आप लोगों को आता है, ये आप लोगों को याद रखना है। यहां से मेरे प्यारे साथियों आठ को Formula हो गया। यहां से आते हैं नौवा Formula, देखिएगा यहां पर साइन एक्स का जो डिफरेंशिएशन होता है क्या होता है बाबू, साइन का डिफरेंशिएशन कॉस, तो कॉस का Integration साइन एक्स, याद हो रहा है कैसे, साइन का डिफरेंशिएशन कॉस, तो कॉस का समाकलन साइन एक्स। तो यहाँ पर देखिए कॉस का जो समाकलन होता है वह साइन एक्स होता है और लास्ट में के जुड़ गया। यहाँ देखिए कॉस का डिफरेंशिएशन क्या होता है, माइनस का साइन, तो साइन का जो समाकलन होगा माइनस का कॉस होगा, क्योंकि यह माइनस आ जाएगा इधर। देखिए यहाँ पर साइन है ना, साइन का क्या होता है, समाकलन क्या हो जाएगा, माइनस का कॉस एक्स और लास्ट में के हम लोग जोड़ देंगे। यहाँ पर देखिए टेन एक्स का जो डिफरेंशिएशन होता है वह सेक स्क्वायर होता है, होता है ना, टेन एक्स का डिफरेंशिएशन सेक स्क्वायर, तो सेक स्क्वायर का समाकलन टेन एक्स, देखिए सेक स्क्वायर का समाकलन क्या हो जाएगा टेन एक्स। यहाँ पर देखिए कॉट एक्स का डिफरेंशिएशन माइनस के कोसेक स्क्वायर एक्स, तो कॉसेक स्क्वायर एक्स का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा बाबू, माइनस के कॉट एक्स हम लोग का हो जाएगा। तो हम लोग का बारह हो गया ना, बारह को Formula हम लोग देख लिए। यहाँ से आते हैं देखिएगा तेरहवा नंबर Formula पे कि सेक एक्स का जो डिफरेंशिएशन होता है वह होता है sec x into tan x. तो sec x into tan x का जो Integration होगा वह सेक एक्स होगा और लास्ट में के जोड़ देंगे। यहाँ देखिए कॉसेक एक्स का जो डिफरेंशिएशन होता है वह माइनस के cosec x into cot x होता है। तो देखिए cosec x into cot x का जो हम लोग का Integration होगा वह माइनस का कॉसेक एक्स हम लोग का हो जाएगा। यहाँ देखिए साइन इनवर्स एक्स का जो डिफरेंशिएशन होता है वह वन बाटा में अंडर रूट में वन माइनस का एक्स स्क्वायर होता है। तो एक और समाकलन साइन इनवर्स एक्स होगा। देखिए यहाँ पर लग गया ना Integration में, तो एक और जो समाकलन होगा वह साइन इनवर्स एक्स हो जाएगा। यहाँ पर आइए सोलह नंबर में कॉस इनवर्स एक्स का जो हम लोग का डिफरेंशिएशन होता है माइनस वन बटा में अंडर रूट में हम लोग का यह होता है। जब समाकलन में यह जाएगा तो एक आंसर क्या आएगा, कॉस आएगा। देखिए समाकलन में यह आ गया ना तो एक आंसर क्या आ गया, कॉस इनवर्स एक्स प्लस का के आ गया। कितना शानदार चल रहा है ना। तो बस आप लोग Formula याद कर लीजिए, और Formula याद करने मुझे नहीं लगता कि आप लोग कोई दिक्कत हो, होगा। अब सत्रह नंबर देखिएगा कि tan इनवर्स एक्स है, तो tan इनवर्स एक्स का डिफरेंशिएशन वन बटा में वन प्लस एक्स स्क्वायर। जब यह समाकलन में जाएगा mere pyare साथियों तो आंसर क्या आएगा, टेन आएगा। और यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं कि गया तो टेन आ गया है। यहाँ पर आप लोग देखेंगे कॉट इनवर्स एक्स का डिफरेंशिएशन माइनस वन बटा में वन प्लस का एक्स स्क्वायर होता है। जब यह समाकलन में जाएगा, गया ना समाकलन में, तो आंसर क्या आ गया, कॉट आ गया। देख रहे हैं ना कितना आसान है। यहाँ देखिए सेक इनवर्स एक्स का डिफरेंशिएशन वन बटा में एक्स इंटू रूट में एक्स स्क्वायर माइनस वन होता है। जब यह समाकलन में जाएगा तो हम लोग का आएगा सेक इनवर्स का एक्स आएगा। और यहाँ पर देखिए कॉसेक इनवर्स एक्स है तो इसका डिफरेंशिएशन होता है कि माइनस वन बटा में एक्स इंटू अंडर रूट में एक्स स्क्वायर माइनस वन होता है। तो जब यह Integration में जाएगा तो हमारा हो जाएगा कॉसेक इनवर्स एक्स प्लस के के होता है। और इंटी और अनिश्चित समाकलन में यही Formula है, बस अनिश्चित समाकलन में बाबू यही Formula है, कसम याद कर लीजिए, समझ गए ना। ओकर बाद क्वेश्चन, क्वेश्चन जानते हैं धुआं धुआं हो जाएगा बाबू। यह बीस को हो गया। अब यहाँ से हम आप लोगों को दो चार गो क्वेश्चन करा देते हैं ताकि आप लोगों को यहाँ से क्वेश्चन करने में कोई दिक्कत नहीं होगा। जैसे आप लोग देखिएगा mere pyare साथियों, आप लोग लिखे होंगे पहला Formula क्या लिखवाए थे Integration का, कि यदि Integration में आप लोग का x के पावर n और dx रहता है तो आप लोग को जो आंसर देना है वह आंसर देखिए x के पावर n देना है। देखिए क्या करना है, x के पावर n और dx का क्या होता है, देखिए आराम से क्या करना है, पावर में कितना है n है ना, तो एक पावरवा में एक जोड़ देना है। क्या करना है, पावरवा में एक जोड़ देना है। हाँ जवन पावरवा है ना वो पावर ला के नीचे, मतलब वही पावर सेम टू सेम नीचे लिख दीजिए और लास्ट में के कर दीजिए। अब आप लोग क्वेश्चन के जरिए सिखाते हैं, देखिएगा क्वेश्चन है mere pyare साथियों Integration एक्स स्क्वायर और यहाँ पर डी एक्स है। अब एक और आंसर क्या होगा, देखिए सबसे पहले पढ़ेंगे कैसे।
कोई पूछ देगा कि ये करा के आप पढ़ के बताइए कैसे पढ़ेगा, बोलेगा कि मेरे प्यारे साथियों एक्स स्क्वायर का समाकलन एक्स के रिस्पेक्ट में, बोलिए एक्स स्क्वायर का, मेरे प्यारे साथियों एक्स स्क्वायर का समाकलन एक्स के रिस्पेक्ट में करना है। बोलिए एक्स स्क्वायर का समाकलन एक्स के रिस्पेक्ट में करना है। चलिए अब कैसे करना है, यहाँ एक्स है तो आपको एक्स लिख देना है। देखिए मेरे प्यारे साथियों यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है ना, यहाँ पर आप लोगों को एक्स है तो एक्स लिख दीजिए, पावर में कितना है, पावर में दो है तो दो लिख दीजिए। आप अपने मन से एक जोड़िए, ठीक है ना। ऊपर कितना दिखाई दे रहा है, दो प्लस वन, तो यही दो प्लस वन आपको नीचे लिखना है और लास्ट में आप लोग के जोड़ देना है। तो यहाँ पर जो हम लोग का आंसर आएगा वह एक्स के पावर तीन आ प्लस का हम लोग को किया जाएगा। अगला क्वेश्चन आप लोग देखिएगा, यहाँ से, यहाँ से एक्स इसको, एक्स के पावर चार आ, प्लस का हम यहाँ से आप लोग को एक्स कर देते हैं, एकर बताना है। तो Integration क्या होगा कि अलग अलग पार्ट में बटेगा, समझ गए ना। जैसे डिफरेंशिएशन अलग अलग पार्ट में कैसे बट मतलब बटता था ना, वैसा ही आप लोगों का समाकलन भी बटेगा। देखिए यहाँ पर Integration, यहाँ पर x के पावर चार और यहाँ पर हो जाएगा dx, और ओकरा बाद हम लोग का Integration और यहाँ पर x और यहाँ पर हो जाएगा dx। कैसे करिएगा देखिएगा, यहाँ पर x हो गया ना, पावर में कितना है चार है, चार, और एगो अपने मन से आप कर दीजिए। हाँ नीचे भी आप लोग चार प्लस का वन कर देंगे, यह हो गया। यहाँ देखिए एक्स है ना, पावर में कितना है, कर वन है, तो यहाँ पर वन प्लस का वन, और नीचे हम लोग को वन प्लस वन कर देना है और लास्ट में हम लोग के जोड़ देना है। तो यहाँ पर जो हम लोग का आंसर आएगा वह आएगा एक्स के पावर पाँच बाटा में पाँच आ प्लस का एक्स स्क्वायर आ बाटा में दो आ प्लस का हम लोग का के हो जाएगा। यह हो गया। तो आप लोग को लगता होगा ये वाला अब आप लोग कर लेंगे, समझ गए क्या कर लेंगे, करिए लेंगे। जैसे देखिएगा यहाँ से आप लोग को समाकलन देते हैं कि x के पावर, ठीक है ना, तीन बाटा दो, तीन बाटा दो है और यहाँ पर एकर समाकलन करना है, तो कैसे करिएगा, पावर में कितना है बाबू लोग, पावर में हम लोग का देखिएगा तीन बाटा दो है, हम एकरा में एक जोड़ देंगे और जो ऊपर है वही उठा के नीचे आप लोग को लिख देना है, समझ गए ना। और प्लस का हम लोग का के हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए एक्स के पावर तीन बाटा दो प्लस वन जोड़ेंगे तो पाँच बाटा दो होगा, और चुपचाप नीचे वो पाँच बटा दो लिख देना है और प्लस के के हो जाएगा। और ये जब पाँच बटा दो आप लोग का पलटेगा ना तो दो बटा पाँच हो जाएगा और यहाँ से x के पावर पाँच बटा दो और प्लस के के हो जाएगा। और सही तो आप लोगों को करना है मेरे प्यारे साथियों, मुझे पूरा भरोसा है कि आप लोग कर लेंगे। यहाँ से हम लोग और क्वेश्चन का प्रैक्टिस करेंगे। और यहाँ देखिएगा जैसे Integration आप लोगों का e के पावर यहाँ पर टू एक्स और यहाँ पर रहेगा डी एक्स, तो इसका आंसर क्या दीजिएगा आप लोग, e के पावर x का तो e के पावर x होता है, होता है ना। देखिएगा e के पावर x का e के पावर x होता है, लेकिन x के गुना में कितना है दो है, तो आपको दो बाटा में देना है, आप प्लस का k आप लोगों को ऐड कर देना है बस। यहाँ से हम लोग अगला में आते हैं, देखिएगा Integration जैसे आप लोग को देगा e के पावर माइनस का फाइव एक्स देगा और यहाँ पर देगा डी एक्स, तो क्या करिएगा ई के पावर एक्स का आप लोगों का ई के पावर एक्स होता है, हो गया ना। आ एक्स के गुना में कितना है माइनस पाँच, तो आप लोगों को यहाँ पर देना है और प्लस का के आप लोगों को जोड़ देना है, ऐसे हो गया। ओकर बाद आप लोगों को हम ई के पावर एक्स कराइए दिए, आप लोग का यह हो गया। और हम लोग का मेरे प्यारे साथियों एगो ई देख लीजिए कि हम लोग का Integration यहाँ पर डी और यहाँ पर हम लोग का डी साइन एक्स है, याद रखिएगा डी साइन, देखिए डी के साथ जवन लगा रहे, मतलब लगल रहेगा और आगे कुछ नहीं रहेगा, एक रहेगा, तो डी के साथ जवन रहेगा ना वही आपका आंसर हो जाएगा साइन एक्स आप प्लस का के करेंगे। जैसे देखिएगा यहाँ पर आपका क्वेश्चन हो जाएगा डी, ठीक है ना, और यहाँ पर एक्स है तो हम लोग क्या करेंगे एक्स आप प्लस का के देंगे, मतलब डी के साथ जवन रहेगा वही हम लोग का आंसर हो जाता है। डी के पावर एक्स हो गया। और यहाँ पर देख लेते हैं आप लोग का कौन कौन Formula चल रहा था बाबू। यहाँ पर जो आप लोग का Formula हम लोग का जहाँ तक उम्मीद है कि चल रहा था, एक्स के पावर एन होला लॉग वाला, ठीक है ना, लॉग वाला चल रहा था, ई के पावर एक्स हो गया, ए के पावर एक्स तो आप लोग समझ ही गए होंगे। और यहाँ से ठीक है ना, अब कोई Formula अब वही बाबू ट्रिगो वाला है, समझ गए ना। तो आज आप लोगों को शाम में क्लास लगा देंगे Integration का, वहाँ से आप लोग कर लीजिएगा। जैसे देखिएगा यहाँ से आप लोगों से एगो क्वेश्चन है, देखिएगा बोल दिया गया है ना, यहाँ से आप लोग का मान लीजिए कि दो देगा और यहाँ से आप लोगों को डी एक्स देगा, तो क्या करना है चुपचाप इस दो को बहरी कर देना है, दो बहरी हो गया ना, हाँ, डी के साथ क्या लगा है एक्स, तो हम लोग का एक्स आंसर हो जाएगा, आप प्लस का हम लोग के कर देंगे तो ऐसे आप लोग का हो जाएगा। तो ये था पूरा आप लोग का वन क्लास, पूरा Integration का बेसिक, टोटल बेसिक ले ले, Formula ले ले, पूरा वन वीडियो में आपका समाकलन में अनिश्चित समाकलन के जितने भी अब क्वेश्चन होंगे आप लोगों से बनेंगे, समझ गए ना। वन दो अध्याय आप लोगों से बनने अब लगेंगे। बस यहाँ से आप लोग कॉपी कलम उठाइए और बनाने का धड़ाधड़ एकदम चालू करिए। और क्लास कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताइएगा, और अच्छा लगा होगा तो दोस्तों को खूब शेयर करिएगा और प्यारा सा कमेंट करना ना भूलिएगा। मिलते हैं आप लोग साथ नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए आप लोग यहाँ से क्वेश्चन बनाने का काम चालू करिए। जय हिंद।